Everyone, welcome to Study Simplified. Today we are going to do Sangam period. In last class we did foreign successor of Mauryas. तो आज बेसिकली हम देखेंगे साउथ में जो संगम पीरियड चल रहा था, जिसमें बेसिकली थ्री किंगडम्स थे, चेरा, चोला एंड Pandyas. तो उसके बारे में आज हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट इसके पहले हम एक मैप देखते हैं जिससे कि हम इनकी लोकेशन अच्छे से समझ सके। तो ये देखिए मैप, साउथ में आप देख पा रहे होंगे चेरा, ये वाला जो रीजन है, ठीक है, चोला एंड Pandyas, ये बेसिकली संगम एज है। Pandyas का जो लोकेशन है वो तमिलनाडु के आसपास है। चेरा का जो लोकेशन है वो केरला के आसपास का है मान लीजिए, एंड Cholas का जो है वो लिटिल नॉर्थ के तरफ है, कर्नाटका वाले एरिया में। तो इस तरीके से आप देख रहे होंगे एक्सट्रीम साउथ में ये तीन। और अगर ऊपर देखें तो देखिए इसी समय जो फॉरेन सक्सेसर्स आए थे जो कि इंडो ग्रीक्स, कुशानास, साकास थे, है ना। और जो सतवाहनास थे वो तो आइडेंटिकल विथ आंध्रास थे। तो इस समय हम देख सकते हैं, हम लोगों ने पढ़ा भी था ये साकास कैसे स्ट्रगल कर रहे थे सतवाहनास के साथ। तो जो साका का जो फेमस रूल, रूलर था रुद्रदमन, मैंने आपको बताया था कि उनके टाइम में बहुत सारे मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट हुए थे because of this Satavahanas. Okay, तो बेसिकली आज तो हम पढ़ेंगे साउथ के बारे में संगम एज। तो आइए देखते हैं। तो देखिए फर्स्ट पेज पे आप ये टेबल देख पा रहे होंगे। तो ये जो टेबल है इसमें हमें क्या याद करना है, किंगडम, ये थ्री किंगडम्स है, चेरा, चोला एंड पांड्या, ठीक है। इसके कैपिटल सिटीज़ हमें याद रखनी है एंड फेमस रूलर, ठीक है। आप चाहो तो फर्स्ट रूलर पढ़ सकते हो, बट एग्जाम में फेमस रूलर ही पूछा जाता है। तो देखते हैं, चेरा, उसकी कैपिटल सिटी थी Vanji, okay, and the famous ruler was Senguttuvan, और इसको रेड चेरा भी बोलते थे। और ये एसएससी में एग्जाम में आ चुका है कि who was known as red Chera, तो आपको बताना होगा सत Senguttuvan, okay, Senguttuvan will be answer. तो चलिए नेक्स्ट, चोला, ठीक है। चोला का जो कैपिटल, कैपिटल सिटी था वो था उरायूर, ठीक है, एंड जो इसके फेमस किंग थे वो थे कराईकला। तो याद रखिएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ जाता है पांड्या। पांड्या की जो सिटी थी, कैपिटल सिटी, वो थी मदुरई, एंड जो इसके फेमस रूलर हुआ करते थे वो थे नींदू जलियन, ओके। तो ये आपको याद रखना है, तीन किंगडम और इसके जो फेमस रूलर्स थे और जो कैपिटल सिटी थी, ठीक है। अब हम इसको डिटेल में देखते हैं। तो देखिए Cheras के बारे में, the capital of Chera was Vanji, ठीक है, and main ports were Muziris and Tondi. तो ये आपको याद रखना है। आगे देखते हैं, The greatest of Cheras king was Senguttuvan और रेड चेरा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और he was also the founder of famous Pattini cult related to worship of goddess of chastity Kannagi, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप नोट डाउन कीजिएगा। Cholas में देखते हैं, Cholas में हमने देखा कि कैपिटल थी इसकी उरायूर, ठीक है, और इसके जो मोस्ट फेमस किंग थे उनका नाम क्या था? कराईकल। अब देखिए कराईकल के बारे में एक चीज़ याद रखिएगा जो एग्जाम में हमेशा पूछता है कि ही फाउंडेड कावेरी पट्टनम, ठीक है। कावेरी पट्टनम का किसने खोज किया था? तो कराईकल, ठीक है। इसके अलावे एक और क्वेश्चन, अ, निकलता है यहाँ से कि ही constructed 162 kilo, kilometre of embankment along the Kaveri river, ठीक है, with help of 12,000 Sri Lankan slaves. तो ये जो का-, कावेरी रिवर है उसके किनारे 160 किलोमीटर का एम्बैंकमेंट किया था किसने? कराईकल ने। तो ये आपको याद रखना, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है। इसके अलावा देखें तो कराईकल जो थे वो बहुत फेमस एंड ग्रेट किंग तो हुआ करते थे, ठीक है, और उन्होंने कई सारे काम भी किए थे। और इनके टाइम में जो Cholas है वो फेमस होते थे ट्रेड ऑफ कॉटन के लिए, ठीक है। तो ये याद रखना है, कॉटन के लिए Cholas फेमस हुआ करते थे। नेक्स्ट हम आते हैं, ये एक मैप है जो मैंने आपको दिखाया था। नेक्स्ट हम आते हैं Pandyas में। तो Pandyas के बारे में देखिए एक इन्फॉर्मेशन मिलती है मेगस्थनीज के बुक से। मेगस्थनीज ने क्या लिखा था? इंडिका, ये हम लोगों ने पढ़ा था, है ना। तो मेगस्थनीज ने जो बुक लिखी थी इंडिका, उसमें ये पता चला कि जो Pandyas थे they were famous for pearls. अभी हम लोगों ने देखा Chola were famous for cotton clothes के ट्रेडिंग के लिए and Pandyas were famous for pearls, okay. And it had its capital at Madurai, ठीक है, situated on bank of Vaigai river. तो ठीक है, नेक्स्ट इसमें ये याद रखना है कि the greatest Pandya king was Nedunchezhiyan, ठीक है, accused Kolavan of theft. As a result the city of Madurai was laid under curse by Kannagi, जो कि कोलवन की वाइफ थी। तो ये तो एक ऐसी एक बात है, बट आपको ये याद रखना है कि जो ग्रेटेस्ट पांड्या किंग थे उनका नाम था नेदुंचेलियन, ओके। तो इस तरीके से छोटी इन्फॉर्मेशन है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अब आ जाता है Sangam एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पे आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ये एग्जाम में नहीं आता यहाँ से कुछ। अब आपको जो पढ़ना है वो Sangam लिटरेचर है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से तो कई बार क्वेश्चंस आए हैं। अब देखिए Sangam लिटरेचर में बेसिकली थ्री संगम्स के बारे में पढ़ना है। अब ये संगम होता क्या है? संगम का अगर हिंदी मीनिंग बोला जाए तो होता है मिलन, ओके। तो संगम बेसिकली असेंबली होता था ऑफ तमिल पोइट्स, ठीक है।
जो तमिल पोइट्स होते थे उनका असेंबली होता था और ये जो असेंबली कंडक्ट करवाया जाता था वो Pandyas कंडक्ट करवाते थे। कहाँ पे? तो मदुरई में बेसिकली, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं ये टेबल। बेसिकली आप पहले ये इन्फॉर्मेशन देखिए, Sangam was an assembly of Tamil poet held under royal patronage of Pandya king in Madurai, ठीक है। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि जो उनका, अ, ये होता था वेन्यू वो क्या हुआ करता था, तो मदुरई हुआ करता था, आप याद रखिएगा, ठीक है। अब देखें तो जो यहाँ से देखिए, the first Sangam was attend by gods and legendary sages, all it work have been perished. अब देखिए ऐसा बोला जाता है, कहावत है कि जो फर्स्ट संगम है ना उसमें गॉड्स भी आए थे, भगवान भी आए थे, उसको अटेंड किए थे, मगर उसके जो भी वर्क्स है, टेक्स्ट है ना, वो सब मतलब लॉस्ट हो गए, पेरिश्ड हो गए हैं, ठीक है, कुछ बचा नहीं है, तो ऐसा बोला जाता है। तो ये देखिएगा कि जो फर्स्ट संगम है वो कहाँ पे हुआ, मदुरई में हुआ था, और किसके चेयरमैनशिप में हुआ था, तो अगस्त्य, आप नाम सुने होंगे ऋषि अगस्त्य, तो उनके चेयरमैनशिप में ये हुआ था, ठीक है। और इनका कोई भी सर्वाइविंग टेक्स्ट नहीं है। अगर सेकंड संगम की बात की जाए तो सेकंड संगम के बारे में देखिए, the only surviving work is Tolkappiyam, ठीक है, और it was written by Tolkappiyar. और ये क्या है, ये है तमिल ग्रामर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एसएससी के एग्जाम में एंड इवन पीसीएस के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ये आप याद रखिएगा, जो सेकंड संगम हुआ, ठीक है, उसका जो टेक्स्ट सर्वाइव किया, एक ही टेक्स्ट बचा, यहाँ पे भी सब खो गया, बस एक ही रहा जिसका नाम था टोलकापियम। और ये किसने लिखा था, टोलकापियर ने लिखा था, और ये बेसिकली बुक थी तमिल ग्रामर की, ठीक है। ये ओल्डेस्ट लिटरेचर हुआ। अगर इस तरह से क्वेश्चन आता है which is the oldest literature of Sangam age, तो आपको आंसर करके आना होगा टोलकापियम, क्योंकि जो फर्स्ट संगम था उसका तो कुछ बचा नहीं, तो इस तरीके से ये ओल्डेस्ट लिटरेचर भी हुआ। ओके, तो नेक्स्ट हम देखते हैं थर्ड संगम। थर्ड संगम कहाँ पे हुआ, मदुरई में हुआ, ठीक है। अब इसका देखिए, इसके जो चेयरमैन थे वो थे नकीरर, ठीक है। जो फर्स्ट टू संगम था वो ऋषि अगस्त्य जो थे उनके चेयरमैनशिप में हुआ था, और जो थर्ड वाला था वो नकीरर। ओके, तो ये याद रखिएगा। अब थर्ड संगम की बात करें तो इसके बहुत सारे टेक्स्ट जो है, लिटरेचर है, वो सर्वाइव करते हैं, बट इसमें जो पढ़ना है वो एक दो ही आपको याद रखना है। जैसे कि पट्टू पट्टू, ये आप याद रख लीजिए, ये एग्जाम में एक आध बार पूछा गया है और ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें याद रखने के लिए, ठीक है। हाँ, एक चीज़ जो एग्ज़ाम में अक्सर पूछा जाता है वो ये याद रखिएगा कि जो तिरुवल्लवर थे, एक आदमी थे, उन्होंने एक बुक लिखा था जिसका नाम था कुरल, ठीक है, उसको मुपाल भी बोलते थे और वो the Bible of Tamil land है। उस बुक को बोलते हैं the Bible of Tamil land. किसको? कुरल को। और कुरल को और क्या नाम से बोलते हैं? त्रिकुनाल, ठीक है। तो ये एग्जाम में कई बार पूछा गया, ये आपको याद रखना है कि जो तिरुवल्लवर थे उन्होंने बुक लिखा था जिसको बोलते हैं कुरल, और उसको the Bible of Tamil land माना गया है, ठीक है। और जो ऋषि अगस्त्य हैं उसको फादर ऑफ तमिल लिटरेचर भी बोलते हैं, ओके। तो चलिए इस तरीके से हम लोगों ने देखा ये थ्री संगम्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको इसको अच्छे से पढ़ लेना है, यहाँ से क्वेश्चंस आता है। अब आगे हम बात करें तो आता है एपिक्स। अब देखिए यहाँ पे तीन चार एपिक्स दे रखे हैं, जिसमें से एक तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में हम देखते हैं। पहला एपिक दे रखा है शिल्पाडिकरम। वैसे देखिए कौन कौन से एपिक्स हैं, शिल्पाडिकरम, मनाई मेकलाई, सिवगा सिंडामनी, ओके। तो इसमें जो शिल्पाडिकरम है ये बेसिकली क्या है, the story of anklet written by Ilango Adigal. और ये स्टोरी में किसके बारे में बताया गया है, तो it is the story of Kolavan and Madhavi of Kaveripattinam, ठीक है। कावेरीपट्टनम के कोलावन एंड माधवी की ये स्टोरी है, ये बेसिकली स्टोरी है एंकलेट की, ठीक है। ये लिखा गया है किसके द्वारा, तो एलिंगो एडिगल। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, पीसीएस के एग्जाम में एंड SSC Cgl के एग्जाम में, तो आपको ये याद होना चाहिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एपिक है, ठीक है। दूसरी एपिक की बात करें तो ये आता है मनी मेकलाई, ओके। तो ये बेसिकली कुछ नहीं है, ये ना सीक्वल है, जो पहली वाली बुक थी ना शिल्पडिकरम, उसकी ये सीक्वल है। ये भी स्टोरी है जिसमें कि एक डॉटर बॉर्न होती है कोलवन एंड माधवी की, तो उसके बारे में कुछ स्टोरी है, तो आपको बस इतना ही याद रखना है। और ये जो थर्ड एंड फोर्थ है ये तो एग्जाम में नहीं पूछा है, बट आप एक बार देख लीजिएगा। सिवागा सिंडामनी, ये बेसिकली, uh, रिटर्न बाई तिरुका देवास, जो कि जैनिज्म से कुछ इंफॉर्मेशन कुछ इन्होंने लिखा है इसमें। और जो लास्ट वाला है Bharatam, it is written by Peru Devanar, okay. So इतना काफ़ी है। एपिक्स तो हम लोगों ने देख लिया, इसमें आप शिल्पाडिकरम अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है, और तो, अ, बाकी भी देख सकते हैं अपने इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। तो ये चैप्टर का एंड हुआ। अब नेक्स्ट चैप्टर हम लोग स्टार्ट करेंगे गुप्ता पीरियड से। तो आप बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, और अगर अच्छी नहीं लगी तो कमेंट करके बताइएगा क्यों सही नहीं लगी। And that's all in this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गुप्ता पीरियड के साथ। Thank you for watching.